हे हेलो गाइस, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं अपने Rockets के लिए इजेक्शन सिस्टम। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इजेक्शन सिस्टम जो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, इसके अंदर कोई भी कोडिंग नहीं चाहिए होती है। सिंपली अगर संक्षेप में बताऊं, यानी अगर इसका पूरा इलाबोरेशन करूं तो ये सिंपली एक सर्किट है बस, और कुछ नहीं है। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी आसान होने वाली है, तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ भाई, इस वीडियो में जो भी चीज़ें इस्तेमाल होंगी, अगर आपके पास वो चीज़ें नहीं हैं तो भाई प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि जो भी चीज़ें मुझे लगता है कि आप लोग के पास नहीं होंगी उन सब का अल्टरनेटिव जो है मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। और हाँ, ये वीडियो जो काफ़ी ज़्यादा डिमांडेड थी, इस वजह से जल्दी आ रही है, वरना मैंने सोचा था इसमें कुछ और इंप्रूवमेंट करने की। हालांकि जिस लेवल तक मैं आपको बनाना बता दूंगा उससे आपका काम हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो मैकेनिज़्म मैं बनाने जा रहा हूँ ये कोई इजेक्शन मैकेनिज़्म नहीं है, मतलब इसका इस्तेमाल जो है सेकेंड स्टेज को इग्नाइट करने के लिए किया जाता था। आप गेस करो, इसी समय वीडियो को पॉज करो और गेस करो कि वो क्या सिस्टम है जो कि सेकंड स्टेज को इग्नाइट करने के लिए किया जाता था। अगर आपको पता हो तो नीचे कमेंट जरूर करना और उसके बाद इस वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक जरूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है और आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आपको पता होगा कि हाल ही में मैंने एक रॉकेट लॉन्च किया था जिसके अंदर मैंने parachute लगाया हुआ था और वो रॉकेट जो है अपने हाईएस्ट हाइट पर पहुंच के वापस parachute के थ्रू नीचे आ गया था और हमने उसे सेफली जो है रिकवर कर लिया था। तो आज की इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ कि कैसे आप उस रॉकेट के लिए इजेक्शन मैकेनिज्म बना सकते हो। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मेरे पास वही रॉकेट है जो कि मैंने उड़ाया हुआ था। एकदम थोड़ा सा गंदगी आ चुकी है, धूल लग जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और इसके नोस्कोन के अंदर जो है मैंने इसका इजेक्शन मैकेनिज्म बना के रखा हुआ था, आप देख सकते होगे। इसी के अंदर से एक थोड़ा सा ब्लास्ट होता है जिसकी वजह से ये रॉकेट का नोस्कोन जो आगे आ जाता है और इसी से कनेक्ट होता है parachute, जो कि parachute भी बाहर आ जाता है और रॉकेट हमारा जो है सक्सेसफुली जो है नीचे आ जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कैसे क्या क्या मतलब आपको चीज़ें चाहिए होंगी इसके लिए। हाँ, तो इसे मैं थोड़ा सा साइड में रखता हूँ अपने रॉकेट को थोड़ा इज्जत से। हाँ गाइस, सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक प्लेटफॉर्म जिसके ऊपर आप अपना सब कुछ जो है डिवाइस जो है रखोगे, माउंट करोगे। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मेरे पास एक रेक्टेंगल के शेप का जो है एक प्लेटफॉर्म है और इसके अंदर जो है कुछ होल्स किए गए हैं। इन होल्स की पोजीशन क्या होनी चाहिए, हाँ अभी मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट पे इस वीडियो के अपलोड होने के जस्ट दो घंटे बाद जो है डाल दूंगा। ये मैं इसलिए अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि काफ़ी टाइम हो जाएगा। कुछ है नहीं दोस्तों, यहाँ पे देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और इन दोनों के बीच में एक दो तीन चार, चार चार होल्स हैं। कुल मिला के हमारे पास जो है फोर थ्री सा ट्वेल्व, बारह होल्स हैं। अब चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह के एक प्लेटफॉर्म ले लेना है। आप प्लाईवुड का इस्तेमाल कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, जो टॉयलेट के दरवाजे होते हैं, एल्यूमिनियम के जो दरवाजे होते हैं, उनमें इस्तेमाल होता है। ये काफ़ी लाइट वेट होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, इस वजह से मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब इसके डायमेंशन जो हैं कुछ ऐसे होने चाहिए ताकि ये, ये जो है आपके रॉकेट के डायमेंशन से मैच करे। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो ये मेरे नोस्कोन का पार्ट है। कैसा पार्ट है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखो ये हमारा नोस्कोन है, ये नोस्कोन इसके ऊपर जा रहा है, तो ये नोस्कोन का पार्ट है जैसा आपने अभी मेरे रॉकेट में देखा होगा। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको ये जो प्लेटफॉर्म काटना है, यानी जो माउंटिंग डिवाइस काटना है, आपको कुछ इस तरह से काटना है ताकि इसके अंदर जो है बढ़िया से फ्रीली, सॉरी इधर से, हाँ इधर से फ्रीली जो है किसी भी साइड से अच्छे से इसके अंदर चला जाए। तो आपको कुछ इस तरह से एक प्लेटफॉर्म काट लेना है और इसके जो डायमेंशंस है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। अभी जब हम पूरी मैकेनिज्म इसका मतलब पूरा बना लेंगे तो आप आसानी से समझ जाओगे और आप इसे अपने हिसाब से जो है मॉडिफाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आप कुछ इस तरह से काट लेना है अगर आप एग्जैक्टली मेरी तरह बनाने वाले हो। तो गाइस सिंपली आपको कुछ इस तरह से एक प्लेटफॉर्म काट लेना है। आप किसी भी मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हो, मैं आपको बता चुका हूँ। और इसके जो डायमेंशंस है आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो, या फिर अगर आप सेम मेरी तरह बनाने वाले हो तो मैं कम्युनिटी पोस्ट इसके डायमेंशन जो है दे दूंगा। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा प्लेटफॉर्म है, अब इसी पे हम, हमें जो है अपना पूरा काम करना है। देखो अब आपके पास प्लेटफॉर्म आ चुका है, आपके पास बॉडी ट्यूब तो होगी ही होगी, क्योंकि बिना बॉडी ट्यूब के आप कहाँ से rocket बना पाओगे। हाँ, तो ये करना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, आप किसी भी मटेरियल का एक सर्कल काट लेना। आपको देखो यहाँ पे देख सकते हो एक सर्कल मैंने काट के रखा है, एक डिस्क है, ठीक है, और उस डिस्क के ऊपर मैंने एक स्विच जो है लगा के रखा है। ये स्विच जो है मैं चिपका नहीं था, बस सिंपली ऐसे इसके अंदर लगा हुआ है। हाँ देख सकते हो, दोबारा मैंने इसे लगा दिया है। तो ये कुछ इस तरह का आपको डिस्क काट लेना है। कितने डिस्क काटने, दो डिस्क काटने। कैसे, मतलब क्यों काटने ये बताता हूँ आपको। देखो करना क्या आपको दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास एक दूसरा डिस्क है। इस डिस्क के सेंटर में एक बड़ा सा होल है और इसके बगल में एक छोटा सा होल है। सेंटर वाला होल जो है क्या काम करेगा, इससे आपकी इजेक्शन मैकेनिज्म, इजेक्शन जो सिस्टम आएगी, इजेक्शन जो वायर्स आएंगे, हाँ, जिनसे आपका एक nichrome wire कनेक्ट होगा, उसके लिए बना गया है। और ये जो है आपके एक हुक के लिए बनाया गया है जिससे आपका जो है नोस्कोन जो है जुड़ा रहेगा। एग्जाम्पल की है, देखो ये हुक, हुक है ना, इसे मैंने काटा अपने एक साइकिल से, जो पुरानी साइकिल थे, ये सिंपली इस पर आके इस तरह से जुड़ जाएगा। अब आपको करना क्या है, आप कुछ इस तरह से इसे दो डिस्क काट लेने हैं। दो डिस्क में एक होल करना, एक बड़ा वाला होल, उसके बगल में एक छोटा सा होल। अब देखो मैं करना, करना क्या चाहता हूँ, मैं आपको बता, दिखाता हूँ। देखो ये ऐसा है, इसको हम इसके अंदर डाल देंगे। जब इसके अंदर हम डाल देंगे तो होगा क्या कि इसके अंदर जो भी असेंबली रहेगी, जो भी वायर्स वायर्स आएंगे, वो वायर जो है इस होल के थ्रू आ जाएंगे और ये जो नट है जो कि नोस्कोन को बॉडी ट्यूब से और parachute से कनेक्ट करेगा वो यहाँ पे जाएगा। देखो कुछ इस तरह से चला जाएगा। अब आपको करना क्या है सिंपली गाइस, इस तरह से दो काट लेना डिस्क और एक डिस्क में आपको एक छोटी सी स्विच कनेक्ट कर देनी है। ये जो स्विच है ये टॉर्च में लगती है, आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक के शॉप पे जो है आसानी से मिल जाएगी, पाँच पाँच रुपये की आती है, तो आप वहाँ से इसे खरीद सकते हो। सिंपली आपको कुछ इस तरह से इसे निकाल दूँ बाहर। दो डिस्क चाहिए होंगी और एक जो है माउंटिंग प्लेटफॉर्म चाहिए होगा। अब हम अपना काम स्टार्ट करते हैं क्योंकि हमें पूरा काम जो है सिर्फ इन्हीं पे ही करना है। अब ये सारी चीज़ें आ गई तो आपको चाहिए होगा एक पावर सोर्स। जैसे कि मैंने आपको बता चुका हूँ इंट्रो में कि ये जो है एक सिंपली एक तरह का सर्किट है बस, और कुछ नहीं है। तो पावर सोर्स के लिए दोस्तों मैं जो है Lithium ion batteries इस्तेमाल कर रहा हूँ। देख सकते हो दोस्तों ये Lithium ion batteries हैं। ऑफलाइन आप लोगे तो काफ़ी सस्ती मिलेंगी, ऑनलाइन जाओगे तो काफ़ी महंगी मिलेंगी। ऑफलाइन जो है आपको करीब बीस पच्चीस रुपये के आसपास मिल जाएंगी, हो सकता है तीस पैंतीस तक चले जाओ, लेकिन काफ़ी ऑनलाइन कंपैरिजन में ना ये काफ़ी सस्ती हैं। तो सिंपली आपको दोस्तों करना क्या है, आपको दो Lithium ion batteries जो है मिनिमम रिक्वायर होगी। आप चाहो तो अगर आपका rocket छोटा है, बॉडी ट्यूब मतलब एक मिनिमम डायमीटर rocket है, आप समझते होगे मिनिमम डायमीटर rocket है क्या, इसे मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, तो आप चाहो तो सिंपली एक सेल का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे मैं दो Lithium ion batteries ले ली हैं। हालांकि इस प्रोजेक्ट के लिए मैं पार्टिकुलरली चार Lithium ion batteries इस्तेमाल करने वाला हूँ, क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। और मैं आपको बता दूं कि जो rocket उड़ा था उसके अंदर भी चार Lithium ion batteries थी, और एक बार जो मैंने rocket उड़ा जो कि फेल हो गया था, parachute नहीं खुल पाया था, उसके अंदर सिर्फ दो Lithium ion batteries थी, और Lithium ion batteries जो है series में connected थी, जिस वजह से वो जल्दी से डिस्चार्ज हो जा रही थी, इस वजह से हमारा rocket जो है नहीं खुला था। मैंने उसका वोल्टेज आउटपुट देखा था, काफ़ी कम हो गया था, करीब चार से पाँच वोल्ट कम हो गया था। तो यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, आपको दो Lithium ion batteries लेनी है। यहाँ पे मैं अभी चार इस्तेमाल करूँगा। आपको करना क्या है, देखो ये जो दो होल्स किए गए हैं, एक दो तीन चार, हाँ ये कुछ इस तरह से किए गए हैं ताकि दो Lithium ion batteries जो हैं इन पे अटैच की जा सकें। कैसे करना है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अटैच करने के लिए दोस्तों आप चाहो तो फेविक्विक का इस्तेमाल कर सकते हो। हालांकि आप इसे मान लो कभी कोई दिक्कत आ गई जैसे आपको रिप्लेस करना पड़ा बैटरीज को, तो इसीलिए यहाँ पे मैं टाई पिन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आसानी से मिल जाएगा। दो तीन रुपये के होते हैं, काफ़ी सस्ते होते हैं और काफ़ी ड्यूरेबल होते हैं। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, इसे पूरा मैं असेंबल कर लेता हूँ, बैटरीज को लगा लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ और डायरेक्टली दिखाता हूँ। यार इसमें कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं, हाँ, कि आप जोड़ नहीं पाओगे, आप समझ जाओगे। मैं इसे कर, कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने जो है चार बैटरीज को कुछ इस तरह से सेट कर लिया है। देख सकते हो एक टाई पिन की मदद से मैंने दो बैटरीज को जोड़ा है और एक टाई पिन की मदद से मैंने दो बैटरीज को जोड़ा हुआ है, और इनके बीच में जो है चार होल्स खाली रह गए हैं। अब तो आप समझ गए होंगे कि इन दो होल्स का काम क्या था, सिंपली इन दो बैटरीज को होल्ड करके रखना। तो कुछ इस तरह से आप अपना इजेक्शन मैकेनिज्म में अपने बैटरीज को अटैच कर सकते हो। ये काफ़ी रिजिड होती है, मतलब काफ़ी टाइट आपको इसे बांधना ताकि ये लूज़ ना इधर उधर जाए ना। आप चाहो तो फेविक्विक भी लगा सकते हो, लेकिन बाद में आपको दिक्कत आएगी अगर आपको बैटरी जो है रिप्लेस करनी पड़ी। अब दोस्तों ये जो चार होल्स हैं ये जो है एक और कंटेनर के लिए है, जो कि कंटेनर में हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट भरा जाएगा और उसी की वजह से आपका rocket जो है apogee पे जाके parachute को इजेक्ट कर पाएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख सके हो दोस्तों, हाँ, तो मैं आपको बता दूं कि हम ब-, कुछ नहीं बना रहे हैं, एक सिंपली टिल्ट स्विच या फिर Mercury switch. अब तो आप समझ गए होंगे ना, Mercury switch का इस्तेमाल जो है सेकंड स्टेज को इग्नाइट करने के लिए किया जाता था। इसी वजह से आपने मेरे rocket को वीडियोस को ध्यान से देखा होगा, तो जैसे ही मेरा rocket जो अपने टॉप apogee पे पहुंचा, जैसे उसकी v equal to zero हुई, यानी उसकी जो फाइनल वेलोसिटी जो जीरो हुई, सिंपली हमारा Mercury जो है ऊपर चला गया। कैसे ऊपर चला गया अभी आपको बता दूंगा, ठीक है। वो ऊपर चला गया और सर्किट कंप्लीट हो गया, हमारा प-, प-, जो मैकेनिज्म था parachute के थ्रू वो बाहर आ गया। तो कुछ इस तरह से हमारा जो मैकेनिज्म जो है काम करता है। काफ़ी सिंपल है, हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ ये सेकंड स्टेज को इग्नाइट करने के लिए है, लेकिन हम इंडियंस हैं, थोड़े से जुगाड़ उगाड़ लगा के कुछ भी अपना काम कर लेते हैं। <laughs> तो कुछ ये इतना सिंपल है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा एक कॉस्मेटिक की शॉप पे और वहाँ से आपको लाना होगा जो होठों पे लगाते हैं ठंडी में। हाँ ये देखो, ये उसका कंटेनर है, इस कंटेनर में देख सकते हो आपको एक कैप मिलेगा। हो सकता है कभी-कभी आपको जो है इसके अंदर जो एक बॉल टाइप बॉल होती है ऊपर ना, जो कि अंदर का लिक्विड जो है बाहर लाती रहती है, आप उसे खींच के निकाल दोगे तो निकल जाएगी। तो आपको कुछ इस तरह से एक पतला कंटेनर चाहिए होगा जो कि लंबा हो। आप चाहो तो अगर आपके पास पैसा काफ़ी ज़्यादा है, हाँ, तो आप बोरोसिलिकेट कंटेनर का इस्तेमाल कर सकते हो। ये प्लास्टिक के होते हैं, ये जो है ग्लास के होते हैं। और इसके अंदर हम भरेंगे अपनी Mercury. Mercury जो है प्लास्टिक से थोड़ा बहुत चिपक जाती है, लेकिन ग्लास से बिल्कुल भी नहीं चिपकती। हालांकि ये आपको पाँच रुपये का पड़ेगा और ये आपको पंद्रह रुपये का पड़ेगा। हाँ, तो कुल मिलाकर दोस्तों है क्या कि ये थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, इस वजह से हम इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये ग्लास का है तो थोड़ा टूटने का डर रहता है। हालांकि आप थोड़ा सा सिक्योरिटी मतलब सिक्योर करके इसे भी बचा सकते हो, लेकिन मैं इसका इस्तेमाल नहीं कर रहा क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोगों के पास ये अवेलेबल नहीं होगा। तो गाइस ये रहा हमारा कंटेनर। अब आपको सिंपली करना क्या है, इस कंटेनर के ढक्कन पर दो होल करने हैं। दो होल देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे दो होल किए हुए हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, किससे दिखाऊँ, हाँ एक मिनट। ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे दो होल किए हुए हैं, एक होल यहाँ पे, एक होल यहाँ पे है। ये मल्टीमीटर के प्रोब से दिखा रहा हूँ, एक होल यहाँ पे, एक होल यहाँ पे है। अब इन दो होल्स में आपको अपने इलेक्ट्रोड डालने हैं। इलेक्ट्रोड के लिए दोस्तों आप कॉपर का इस्तेमाल कर सकते हो, चाहो तो सिल्वर चांदी का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर स्टील का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आप एल्यूमिनियम रॉड का इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप एल्यूमिनियम का इस्तेमाल कर सकते हो अगर आप एल्यूमिनियम को सिल्वर से कोट कर दो तो। अगर आपको इतना समझ में नहीं आ रहा तो आप सिंपली क्या करो, आप दो सुइंग मशीन यानी जो सिलाई मशीन आती है उसके दो नीडल्स लो, ठीक है। यहाँ पे देखो मेरे पास दो नीडल्स हैं और उन दो नीडल्स को अपने इलेक्ट्रोड की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। हालांकि इनका इस्तेमाल मैं नहीं करता हूँ क्योंकि यार काफ़ी महंगे होते हैं, दस दस रुपये के मिलते हैं यार। <laughs> मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास एल्यूमिनियम का वायर है और उस एल्यूमिनियम के वायर को मैंने सिल्वर यानी चांदी से कोट कर दिया, यानी इलेक्ट्रोप्लेट कर दिया है। चांदी से इसलिए क्या क्योंकि चांदी सबसे बेटर कंडक्टर होता है, हाँ, काफ़ी बेस्ट कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। इस वजह से मैं चाहता हूँ कि तुरंत इलेक्ट्रिसिटी, तुरंत सर्किट कंप्लीट हो, तुरंत हमारा parachute जो है इजेक्ट हो जाए। हालांकि थोड़ा सा पागलपन है ये, आप मत करना। आप चाहो तो सिंपली एक कॉपर के इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल कर सकते हो। और आप पूछोगे भैया एल्यूमिनियम के इलेक्ट्रोड लाओगे कहाँ से, तो ये जो केबल होती है आपने देखा होगा, इससे मैंने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया था शॉर्ट्स वाला, मेरा सबसे पहला शॉर्ट वीडियो था। हाँ, तो इसके अंदर जो है एल्यूमिनियम के एकदम स्ट्रेट वायर्स होते हैं, फाइन वायर नहीं होते हैं, एकदम स्ट्रेट वायर होते हैं। हाँ, तो आप उन इनसे जो है निकाल सकते हो, आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक के शॉप में मिल जाएगी। थोड़ा सा चाहिए होगा, इतना बड़ा, उससे ज़्यादा नहीं। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि देखो मैंने जो एल्यूमिनियम के इलेक्ट्रोड्स लिए थे और उनको मैंने सिल्वर से प्लेट किया है, तो कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, देख सकते होगे। कुछ नहीं तो आप चाहो तो ऑलपिन का इस्तेमाल कर सकते हो, ऑलपिन भी कुछ इस तरह से दिखती हैं। हाँ, हालांकि ये सिल्वर से प्लेटेड हैं, आप देख सकते होगे। तो काफ़ी सिंपल है ये। तो गाइस देख सकते हो कि हमारे पास दो इलेक्ट्रोड्स आ गए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको इन दो इलेक्ट्रोड्स को इनके अंदर जो है डाल देना है। देखो यहाँ पे मैं डाल देना और उसके बाद आपको इन्हें अच्छे से एक जगह पे सिक्योर कर लेना है। और हाँ, इन्हें सिक्योर करने से पहले, इन्हें जमाने से पहले आपको क्या देखना है कि ये दो इलेक्ट्रोड जो हैं आपस में टच ना कर रहे हों और काफ़ी दूरी पे हों। देख सकते हो ये काफ़ी दूरी पे हैं, हाँ, एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। चलिए दोस्तों मैं इसे जमा लेता हूँ फेविक्विक की मदद से, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको आगे करना क्या है। सिंपली आपको इस स्विच को इसे जोड़ देना है और यहाँ पे जो कुछ भी है मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा जरूर देखना।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि मैंने अपने दो इलेक्ट्रोड्स को जो है इस ढक्कन के ऊपर कुछ इस तरह से जो है फिट कर दिया है, ताकि ये जो है एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे काफ़ी दूरी पर हैं। और सिंपली जब आप इन्हें इसके अंदर डालोगे तो ये अच्छे से इसके अंदर आ जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे आप इन दो इलेक्ट्रोड्स के दो सिरे को देख पा रहे होगे। अगर आप ध्यान से देखोगे तो शायद आपको दिख रहा हो, पता नहीं यार। <laughs> हाँ, तो गाइस कुछ इस तरह से आपको एक जो असेंबली बना लेनी है इस जो लिप पे लगाने वाला जो डब्बा होता है उसका। सिंपली कुछ इस तरह से आपको कर लेना है और उसके बाद आपको इस डब्बे को जो है इसके अंदर जो है सिंपली यहाँ पे फिट कर देना है। और आप कुछ इस तरह से फिट करना जो है तो ये जो है ये, ये जो इस बोर्ड के थोड़ा सा नीचे रहे, एकदम ऊपर ना आए, क्योंकि ऊपर जो आपको एक ढक्कन लगाना है उस ढक्कन पे आपका जो है स्विच लगा है। चलिए दोस्तों मैं आपको इसे जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने जो है अपना जो स्विच था Mercury switch उसको भी माउंट कर लिया है, चार बैटरीज को भी माउंट कर लिया है। अब आपको सिंपली करना क्या है, इन चार बैटरीज को आप series में कनेक्ट कर सकते हो या फिर चाहो तो दो को series में, उसके बाद दो को पैरेलल में, या फिर आप अपने हिसाब से चार के चारों को पैरेलल में कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते होगे कि हमारा जो है चारों बैटरीज को मैंने series में कनेक्ट कर लिया है और हमारा Ejection System जो है कुछ इस तरह से दिख रहा है। दोस्तों देख सकते होगे कि इस battery के एक terminal से और इस battery के एक terminal से पॉजिटिव वाले इसके और नेगेटिव वाले इसके दोनों मैंने अलग-अलग कलर के लंबे वायर जोड़ दिए हैं। ये किस लिए जोड़े हैं अभी आपको पता चल जाएगा। दोस्तों अगर आपके पास थोड़ा सा बजट ज़्यादा है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप 0.5 एम एम का वायरिंग करने वाला वायर इस्तेमाल करो, उससे आप जो है काफ़ी मल्टीपल, मल्टीपल बार जो है इसे इस्तेमाल कर पाओगे। हो सकता है कि अगर आप इस तरह के वायर इस्तेमाल करो तो कहीं पे ये शॉर्ट सर्किट हो जाएँ और जल्दी ख़राब हो जाएँ। हालांकि मोस्ट कॉमन जो मटेरियल है ये यही है, इस वजह से मैं इसे इस्तेमाल कर रहा हूँ। लेकिन मैं बता दूँ दोस्तों, जब मैं इसका इस्तेमाल अपने rocket में करूँगा तो मैं यहाँ से वायर चेंज करके 0.5 एम एम जो है वायरिंग वाले वायर का इस्तेमाल करूँगा। वो काफ़ी मोटे होते हैं और काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं और उनके जो अंदर के वायर होते हैं ये वाले ना, वो भी मोटे होते हैं, उनके शॉर्ट सर्किट का होने का जो खतरा होता है वो काफ़ी कम होता है इस वजह से दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों आप कुछ इस तरह से ले लेना है और उसके बाद भाई करना क्या है, आपको इस ढक्कन को हाँ बाहर निकालना है। आप कुछ इस तरह से इसे स्लाइड भी कर सकते हो, हाँ दोबारा से आप इसके अंदर डाल भी सकते हो। तो आपको करना क्या है, इन दो आ, जो लगे हैं प्रोब्स को, यानी जो इलेक्ट्रोड लगे हैं आपको अच्छे से जमाना है, वरना ढीले हो गए ना, कहीं मिल गए तो हो सकता है वहीं पे आपका काम तमाम हो जाए। उसके बाद आपको नेगेटिव terminal या फिर पॉजिटिव terminal को कुछ इस तरह से लेना है, हम्म, और इस पे ऐसे कनेक्ट करना है। और कनेक्ट करते समय भाई काफ़ी ध्यान रखें ताकि आपका जो सोल्डिंग है, या फिर आप चाहो तो सोल्डिंग कर सकते हो इस पर, मेरे पास सोल्डर नहीं है इस वजह से मैं नहीं कर रहा हूँ। हाँ आप चाहो तो सोल्डिंग कर सकते हो। देखो इसे मैंने थोड़ा सा घुमाया क्या, ये थोड़ा सा अपनी जगह से डिस्प्लेस हो गया भैया। अभी मुझे फेविक्विक से इसे दोबारा जोड़ना पड़ेगा। चलिए दोस्तों मैं इसे जोड़ लेता हूँ फेविक्विक से दोबारा। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसे सक्सेसफुली जो है इस प्रोब से यानी इस इलेक्ट्रोड से जो है जोड़ लिया। अब आपको इसे थोड़ा सा साइड में रखना है। अब आपको काम करना है अपने Ejection System वाले मैकेनिज्म पे, ठीक है। मतलब ये जो सर्कल था, डिस्क था, इस पे काम करना है। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको इसे कुछ इस तरह से फिट कर देना अपने जो भी आपका जो बॉडी ट्यूब है उसके अंदर आपको इसे फिट कर देना। हाँ, उम्मीद करता हूँ कि आप इसे अपने हिसाब से मॉडिफाई कर लोगे यार, सेम कॉपी करोगे तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, आपको इसे यहाँ से सील कर देना है। सील करने के लिए यहाँ पे मैं एम सील का इस्तेमाल करूँगा और थोड़ा सा फेविक्विक लगा दूंगा। हालांकि उससे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको चाहिए होगा एक छोटा सा पाइप का टुकड़ा। ये एक इंच लंबा पाइप का टुकड़ा है। आप चाहो तो दोस्तों जो एंड कैप आते हैं पीवीसी पाइप के हाफ इंचेस वाले, उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये जो बड़ा वाला होल है इसके सेंटर में रख के आपको इसे ग्लू कर देना है, यानी इसे चिपका देना है। और चिपकाने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे एम सील लगा सकते हो, मैं एग्जैक्टली वैसा ही करूँगा। आप चाहो तो इसे थोड़ा सा छोटा भी ले सकते हो, हाँ, हालांकि मैं एक इंच का इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है गन पाउडर या फिर जो हमारा Crimson powder इसके अंदर हम भर सकें। चलिए दोस्तों अब मैं इसे यहाँ पे सेंटर में ला के इसे थोड़ा सा चिपका देता हूँ। तो यहाँ पे ये चिपक गया होगा, हाँ गाइस ये चिपक चुका है, देख सकते हो कुछ इस तरह से दिखता है। आप चाहो तो इसे थोड़ा सा छोटा भी बना सकते हो, बड़ा भी बना सकते हो, अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हो। तो गाइस देखो कुछ इस तरह से हमने बना लिया है। तो गाइस देख सकते हो कि पूरा अरेंजमेंट करने के बाद आपके पास इस तरह के दो वायर मिलेंगे। एक बार मैं आपको फिर से अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि क्या-क्या हुआ है। हमने सिंपली चार बैटरीज को सीरीज में कनेक्ट किया, उनसे दो वायर मिले। उन दो वायर में से एक वायर जो है हमने डायरेक्टली जो है इस वायर से कनेक्ट कर लिया, एक लंबे से वायर से कनेक्ट कर लिया है। और जो दूसरा वायर था उस दूसरे वायर को हमने क्या किया, Mercury switch के एक terminal से कनेक्ट किया, फिर दूसरे terminal से हमने एक अलग सा वायर निकाला, उस अलग से वायर को हमने जो है यहाँ पे इस स्विच से लगा दिया और उस स्विच के दूसरे terminal से एक और वायर लगा दिया है। सिंपली अब आपके पास ये दो टर्मिनल्स हैं, इनके अक्रॉस आप जो एक nichrome wire कनेक्ट करेंगे और इसे जो है इन दो वायर्स को इस इजेक्शन असेंबली के अंदर डाल देंगे। चलिए दोस्तों हम इस पूरे असेंबली को जो है इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसके अंदर मैं Mercury भरूंगा और इसके अंदर इजेक्शन चार्ज भरूंगा, थोड़ा सा Crimson powder भरूंगा। उसके बाद आपको एक टिल्ट एक्सपेरिमेंट करके दिखा दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये मैंने इसे अच्छे से लगा दिया है। अब हम सिंपली करते क्या हैं, अपना इन दो वायर को इस होल के थ्रू बाहर निकाल लेते हैं। चलिए दोस्तों मैं इसे होल के थ्रू इस वायर को बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। वैसे यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो पूरा मैकेनिज्म था इसके अंदर अच्छे से फिट हो चुका है। अब आपको सिंपली इसके अंदर Mercury भरनी है, यहाँ पे एक nichrome wire कनेक्ट करना है। चलिए दोस्तों मैं nichrome wire कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसके अंदर Crimson powder भर के या फिर कोई भी अगर मेरे पास ब्लैक पाउडर हो तो भर के जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर Mercury में भर लेता हूँ। चलिए दोस्तों मैं दिखाता हूँ आपको। एटलीस्ट जो है टू मिलीलीटर ऑफ Mercury भरनी है। Mercury लेना कहाँ से, आप ऑनलाइन इसे खरीद सकते हो, चार सौ पाँच सौ रुपये की पड़ेगी, काफ़ी सस्ती मिलेगी। दस ग्राम जो है उसमें आपका जो दो मिलीलीटर आ जाएगा, तो वहाँ से आप खरीद सकते हो। अगर आप ऑफलाइन खरीद सकते हो तो ऑफलाइन भी ले लो, किसी साइंटिफिक शॉप पे मिल जाएगी। अगर नहीं मिलेगी तो मैं जल्दी एक वीडियो लाने वाला हूँ कि how to make Mercury. हालांकि वो अब काफ़ी महंगी पड़ेगी, लेकिन ऐसा साइंस डेमो मैं उसे ज़रूर करूँगा। तो गाइस यहाँ पर इसके अंदर चलिए मैं Mercury भर लेता हूँ। उसके बाद मैं इन दो वायर्स को इसके थ्रू निकाल कर nichrome wire कनेक्ट करूँगा और उसके बाद Crimson powder इसके अंदर भर कर जो है आपको इसे चला के ऑपरेट करके दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं Mercury भर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरे पास एक Mercury का बॉटल है।
ये रहा, देख सकते हो काफ़ी यहाँ पे जो है स्टेन बन गए होंगे। ये Mercury जब रखते हो ना हमेशा बन जाती है, किसी भी बॉटल में आप रखोगे तो। तो गाइस ये रही मेरे पास Mercury. अब चलिए दोस्तों इसे मैं सिंपली इसके अंदर भर लेता हूँ। मैं पूरा नहीं भरूंगा, हाँ, क्योंकि मुझे इसे मॉडिफाई करना है। मैंने आपसे बताया था इसके अंदर मैं वायरिंग करने वाले वायर लगाऊंगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा Mercury जो है इसके अंदर डाल दूंगा। तो गाइस इतनी Mercury आ चुकी है। अब हम सिंपली इस ढक्कन को इसके ऊपर लगा देंगे, हाँ, और ध्यान से दोस्तों, हाँ, कि ये Mercury जो इसके ऊपर टच ना करने पाए, वरना सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और अगर दोनों terminal पे आपके कुछ लगा रहेगा तो वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरह से आपको करना है। इसे मैं खड़ा कर लेता हूँ, हाँ, और ये देखो डाल दिया मैंने। ये काफ़ी सिंपल है, फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, नीचे कमेंट करना, मैं ज़रूर आपको बता दूंगा। तो इसे मैं थोड़ा सा खड़ा करने के लिए इस नोज़ कोन का इस्तेमाल कर ले रहा हूँ और इन दो वायर्स को इसके अंदर डाल लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको कुछ चला के दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते होगे कि हमने जो है अपना ढक्कन जो एक टेप की मदद से बंद कर दिया। हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ कि अभी मैं इस वायर को अच्छे से कर लूँगा, उसके बाद ये ढक्कन जो आराम से बिना किसी टेप की मदद से अच्छे से बंद हो जाएगा, जैसा कि मैंने असली rocket वाली वीडियो में किया था जहाँ पे मैंने इसे लॉन्च किया था। अब दोस्तों देखते हैं, जब आप इसे टिल्ट करोगे ना तो इसके थ्रू, यानी जब इसे ढक्कन जो है, हाँ, यहाँ पे जो ढक्कन लगा है ये अप साइड डाउन आएगा, तो यहाँ पे दो वायर्स के थ्रू करंट दौड़ेगा और जो भी आपका मटेरियल अटैच होगा, इजेक्शन चार्ज अटैच होगा, वो चल जाएगा। चलिए दोस्तों मैं इसे करके दिखा देता हूँ। हालांकि उससे पहले दोस्तों करना क्या है, आपको इंश्योर कर लेना कि ये स्विच जो है चालू है कि बंद है, क्या है, मतलब कुछ पता है नहीं। चलिए दोस्तों मैं करता क्या हूँ, मैं थोड़ा सा इस दो टर्मिनल्स पे जो है एक वायर कनेक्ट करता हूँ, एक nichrome wire connect करते हैं। nichrome wire जो है दोस्तों यहाँ पे मैं काफ़ी 24 गेज का इस्तेमाल कर रहा हूँ, हाँ, ये काफ़ी पतला है, वाह। यहाँ पे मैं इसे निकाल लेता हूँ, उसके बाद इसे थोड़ा सा कनेक्ट करता हूँ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि हमने स्विच को ऑन कर लिया है और सिंपली यहाँ पे देख सकते हो ये दो वायर्स निकले हुए हैं, इन दो वायर से एक पतला सा nichrome wire जो है कनेक्टेड है। अब देखना ये है दोस्तों कि अगर मैं इसे उल्टा करता हूँ, अपसाइड डाउन करता हूँ, ठीक है, तो क्या ये वायर रेड हॉट होगा? अगर रेड हॉट होगा तो हमारा इजेक्शन सिस्टम काम करेगा। चलिए दोस्तों मैं करके देख लेता हूँ। इन थ्री टू वन, वाह देखा। तो दोस्तों देखा आपने कि ये इजेक्शन सिस्टम जो एकदम बढ़िया से काम करता है। अब हम सिंपली करते हैं क्या है, इसके अंदर थोड़ा सा कोई भी फ्यूल या फिर Crimson powder भरते हैं और इन दोनों के वायर के क्रॉस जो है एक नया nichrome wire जोड़कर इसे फिर से चेक करके देखते हैं। चलिए दोस्तों मैं इसे कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। वीडियो अच्छी लगी दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा मैकेनिज्म जो है कुछ इस तरह से है। यहाँ पे मैं सेफ्टी का पूरा ध्यान रख रहा हूँ, आप सेफ्टी का ध्यान बिल्कुल भी भूलिएगा नहीं, वरना बहुत दिक्कत हो जाएगी भाई। काफ़ी ऊपर चढ़ के आना पड़ता है यार छत पे, इस वजह से थोड़ा सा हो जाता है। तो गाइस देख सकते हो इसको मैं ऑन करता हूँ और चलिए दोस्तों सिंपली मैं करके दिखाता हूँ। थ्री टू वन, तो गाइस देखा कुछ इस तरह से आपका इजेक्शन सिस्टम काम करेगा भाई। ये Crimson powder नहीं था, इसीलिए थोड़ा सा आ, जो अचानक से ना फास्ट बर्न करने वाली आवाज़ जो फीलिंग आती है ना, वो नहीं आई, क्योंकि मेरे पास वो ख़त्म था इस वजह से दोस्तों। लेकिन आपने देखा होगा कि ये अच्छे से काम करता है। तो यार काफ़ी अच्छा लगा यार मुझे। यहाँ पे मेरे पास Crimson powder नहीं था, वरना मैं Crimson powder रख के करता तो काफ़ी अच्छा मतलब आपको बैंक देखने को मिलता, भुक से हाँ बोलता है, वो काफ़ी अच्छा लगता है। हालांकि नहीं था मेरे पास, इस वजह से मैंने नहीं किया। मैंने यहाँ पे नॉर्मली जो गन पाउडर आता है गन Rockets के लिए, उसका इस्तेमाल किया है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई कमेंट हो, कोई डिमांड हो, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए चलते हैं, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।